रेडियो हां जी सुन रे सारे सुरोत्यानू रंजो सेंग वलों प्यार परी सत्स्री आकाल अदाब सलाम नमस्ते अज जड़ी हस्ती दे नाल आपा अपने सुरोत्यां दी गलबात कराओं जा रहे हैं किसे वी जान पहचान दे मुथाज नहीं आम आदमी पार्टी दी जे गलकरी दे पंजाब दे विचा आम आदमी पार्टी दे इंचार्ज ने संजे सिंग जी सब तो पहला था बहुत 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 जड़ा शुक्रिया टाइम कड़न दी आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे अपनी बात कहने का मौका दिया सभी आपके सुरोताओं को सत्रिकाल नमस्काल मुझे पंजाब में पिछले डेड़ साल से काम करने का मौका दिया है पार्टी ने और आज मैं पंजाब के लोगों की तागत की बदूलत उनकी मेहनत की बदूलत उनका दिन राथ जो परिशनम है उस की बदूलत ये कह सकता हूँ कि आमादमी पार्टी फिल्ली का इतिहास पंजाब में दोराने जा रही है और प्रेटेंड बहुमत से पंजाब के लोगों की ताकत की बदूलत सौंसे ज़्यादा सीटे लेके आएगी और इसमें एनराइज जो हमारे बाहर ब संजेजी पिछले डेर साल तो तो ही पंजाब देवेचे काम कर रहे हो आमादमी पार्टी दे लेई सो कितना दा रहे है पंजाब वासियां देना अलग स्पीरेंस बहुत अच्छा रहा और देखें लोग पॉलिटिकल पार्टी के लोग क्या मुद्दा बनाते हैं या कोई अपने विक्तिगत नीजी कारणों से क्या मुद्दा बनाता है वो महत्पूर्ण नहीं है लेकिन पंजाब के लोगों का बहुत समय मिला बहुत प्यार मिला बहु तो कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मैं कोई बाहरी विक्ति हूँ जो जाके वहां काम कर रहा हूँ और मेरी भी एक धारना थी कि जब दिल्ली का चुना हो रहा था पंजाब के लोगों ने और खासतोर से नराइज जो बाहर रहते हैं उन लोगों ने भी बहुत मेहनत करके क योजना बना के कालिंग कैमपेंग चलाई लोगों को मोटिवेट किया दिल्ली के अंदर आमादमी पार्टी को वोट देने के लिए जब पंजाब का लोकसभा का चुना हो रहा था उस समय पंजाब के लोगों ने चार सीते दी जब हम 409 सीटों पे हमारी जमानते जब तो उस समय चार सीते पंजाब से हैं जो इसलिए पंजाब की धरती को सलाम पंजाब के लोगों को सलाम वहां के लोगों के जजबे को सलाम कि उन्होंने इतना बड़ा समर्थन आमादमी पार्टी को दिया समय समय पे तो इसलिए कांग्रिस के लोग या अकाली दल के लोग क्या कहते हैं वो महत्पूर नहीं है जहां तक मेरा अपना नोग है मुझे तो बहुत त्यार और इसमें रहते हैं उन्हों ने भी हाथों हाथ लिया और बहुत सारे जगांपे लेक्चर हुए वहां बहुत अच्छा सपूर्ट मुझे मिला तो मुझे लगता है कि आज आम आद्मी पार्टी की हवा है, आम आदमी पार्टी के पक्ष में लोग खड़े हैं, ये जो बदलाओ की राजनीती पंजाब में होने जा रही है, दोहजार सत्रा में जालू लगाने के लिए पंजाब की जनता तैयार है, और उसमें एक छोटे से सिपाही की कारेकरता की भूमी का अपन मैं देखता हूँ, जिस दिन ये मिशन पुरा हो जाएगा, मुझे पार्टी जहां दूसरे राज़े में पार्टी में काम देगी, मैं वहाँ जाके काम करूँगा, मुझे इमाचल में भी पार्टी ने काम दिया है, आगे हो सकता है, पंजाब के चुनाओं के बाद दूसरे किसी दाज में काम दे देगी पार्टी तो वहाँ जाके काम करूंगा लेकिन ये जो लोग मेरे बारे में ये कहते हैं कि मैं अपने किसी निजी स्वार्थ के लिए आया हूँ मैंने बार बार कहा है और आज सिर आपके रेडियो पे दोहरा रहा हूँ उस बात को कि ग्राम पुर्धानी का भी चुनाओ मुझे पंजाब में नहीं लड़ना है एक मिसन के साथ सहीद आजम भजस्तिंग की धरती पे आया हूँ बादलों के बरस्ता चार से लड़ने के लिए नसा खोरी का धंदा जो मजीठिया फैला रहा है उससे लड़ने के लिए जिस प्रकार से आज लैंड माफिया ट्रांसपोर्ट माफिया केबल माफिया जिस तरह से माफियाओं का राज पंजाब में पहलाए गया है उन विवस्ताओं के खिलाफ लड़ने के लिए और यह मिसंद पूरा हो जाएगा तो आगे कहीं जाके काम करेंगे जो लोग बोल रहा है देखिए उनका पॉले Gentस कारण है जो बादल साब कहते है कि बाहरी लोग है या कटनम दिंदर साब कहते हैं बाहरी लोग है मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि बादल जी आप ये क्यों नहीं कहते कि जो प्रसांत की सोर है वो बिहार से आके पंजाब में पंजाब को चला रहा है सोनिया गांदी जी इटली से आके पंजाब को चला रही है राहुल गांदी दिली से आके पंजाब को चला रहा है हरीष चोधरी राजस्तान से आके पंजाब चला रहे हैं आसा कुमारी हिमाचल से आके पंजाब चला रहे हैं वो एक भार भी कांगरेस के बारे में नहीं बोलते हैं खाली दल वाले मेरे बारे में बोलते हैं कि बाहर से आके चला रहे हैं अबार से आके चला रहा है। उसकी वज़ए यह है कि उनका मकसद है कि जिस तरह से मैंने हिर साल में पार्टी को खड़ा किया है, जिस तरह से आढ़ पार्टी के पक्ष में महाल है साँ से ज़्या रा सीते हैं, हम आदी पार्टी जीतने जा रही है। यह संजे सिंग हट जाय हो जाएगा तो इसलिए मुझे लगता है कि एकदम टार्गेट किया जा रहा है बाकि लोगों की जहां तक बात है लोगों के मन में कोई नफलत कोई गुस्ता मेरे लिए नहीं है मैं ऐसा बिलकुल नहीं मानता उनका बहुत प्रेम बहुत सम्मान है और कभी मुझे ऐसे नहीं मिला लगा लोगों के घरों के जाके उनकी रोटियां खाई है लंगर खाया पंजाब का तो वहादा कर्ज है और सहीद आजम भगवगव सिंग का कर्ज ये पूरा देश है तो उस करजे को चुकान पंजाबी इस बात को कहीं बुरा मानेगा राजनीतिक कारणों से हो सकता है लोग बिरोध करने जी आम आदमी पार्टी ने तानू पंजाब दे वेचे आउदा देता है जिम्मेवारी तानू सौंपी आम आदमी पार्टी दी कमान देले तो तुझी खोद जे तानू सेठस्वाई हों कि देखिए ये संजे सिंग का कोई अकेले में कुछ नहीं हूं मैंने कोई अकेले जाकर वहां तीर मार दिया इस गलत साहिमी में अभी बिलकुल नहीं है पंजाब के लोग बादल के फ्रश्टा चार से दुखी थे पंजाब के लोग जस तरह से नौजवा सब्सक्राइब के दंदे को फैला के जिस तरह से पंजाब की जवानी को बर्बाद किया रहा था उस बास पे लोग दुखी थे और उन्होंने इस पार्टी को खड़ा किया है मेरा कोई युगधान थोड़ी है मैंने तो सिर्फ बहुत थोड़ी सी भूमीका निवाई लोगों को एक अठा करने की संगटन बनाने की साथ में सब को लेके चलने की पेरी भूमिका को मैं उत्में तक देखता हूं मैं किसी गलब साहिमी में नहीं हूं मैंने कोई अपने मन से तीर नहीं मार दिया सारे कारकर्टाओं की मेहनत है सारे जो हमारे वलिंटियर्स है बूत लेवल के, स्ट्रो लेवल के सपरकर लेवल के, जै Cathedral के state के frontal organization youth के, mail-on के, STST cell के, traders के, उन लोगोंने काम करके, legal cell के, उन लोगोंने काम करके party को यहां तक बढ़ाया है, तो उन कारकरताओं के judge W.E. को सलाम है, जिसने आज party को यहां तक पहुँचाया है, और मैं 100% उनकी मेहनत से, उनके काम से satisfied हूँ, और आज हम आदमी पार्टी सौ से ज़्यादा सीटें जीतने जा रही है, यह मैं आपको दावे के साथ कहते हुआ। मजीथिया जो है, वो नसे का कारुबार पंजाब में फैला रहा है, जिसकी वज़े से पंजाब में नौजमान नसे के सिकार हो रहे हैं, जिसकी वज़े से पंजाब के अंदर एक ऐसा माहौल पैदा हो रहा है, जहां पे लोगों की ओर्जा शक्ति खटम हो रही है, शिर्फ नसाखोरी के चक्कर में बेरुजगारी बढ़ रही है, ये सब बाते तो मैं सुनता था, लेकिन मेरे मन में एक धारणा थी, कि पंजाब जो देश का नमबर एक का किरसी प्रधान राज्य हुआ करता था, वहां का किसान खुशाल होगा पूरी तरीके से, और पंजाब के किसा किसान के और पूरे देश का किसान देखता है, उस तक देश का भी देखता है, बिहार का भी देखता है, लेकिन ये जो हालाग मुझे पता चले किसानों के पंजाब पहुँचके, उससे मन में बड़ी तक्रीफ हुई, और बहुत सारी जगों पे मैं गया, एक नوجमान जिसक के नीचे अपने आपको रह के चला लिया, अपने आपको मार लिया, आत्मत्या कर लिया, निर्मे की खेती बरबाद ही, तोता सिंग के भस्ता चार के कारण, जिसके कारण बहुत सारे किसानों ने आत्मत्या की, तो जो अकाली दल सरकार की जो नीतियां है, आज वो किसानों के मौत का तारण पंजाब में बन रही है ये एक एक नया अनुवा मुझे वहाँ पे हुआ कि आज किसान इस प्रकार से बधाली जेल रहा है और इसके लिए भी एक बड़ी योजना एक बड़ा तारिकरन आम अद्मी पार्टी बना रही है और 11 तारिक को हम किसानों का मैनिफ प्रक्षा का सवाल हो चैसे ट्रांसपोर्ट माफिया लैंड माफिया बहुत सारे इनराईस ने बताया कि उनकी जमीने वहां पे कबजा कर ली गए है उसमें अकाली दल में काम करने वाले नेता या मंत्री या विधायकों का हाथ है पुलिस उनका पूरा साथ देती है अकाल हो रही हैं वहाँ पे केबल माफिया हैं वहाँ पे लैंड माफिया हैं वहाँ सेंड माफिया हैं हर तरह से अपराद चारों तरफ बढ़ाने में पूरी बूमी का बादल की सरकार निभा रही है तो मुझे लगता है कि ये बहुत सारी ऐसी चुनोतिया है जिससे आम आदमी पा पार्टी लोगों के सामने एक बेहतर विकल्प के रूप में इसलिए उभर के आई कि हमने इन देड़ सालों में जमीनी अस्तर पे संगर्स भी किया और संगर्थन भी तयार किया लोगों को यकीन है कि अगर कोई पार्टी बदलाव ला सकती है पंजाब में तो हम आदमी पार करने पहला पंजाब बहुत खुशहाल होंदा ही ऐस टाइम दे पंजाब दे हलात जेड़े ने ओ तुसी वेखी रहे हो सारे अपां खबरां देविच भी सोंदें आए देन कुछ ना कुछ वेखन नो मिलदा मजूदा सरकारवलों दावे कीते जांदे के इनू स्विजर ल पंजाब को पंजाब ही अगर बना दे हैं बादल ताए तो मुझे लगता है पंजाब के लोगों पे बड़ी कृपा होगी उनकी वो पंजाब को कालिफोर्निया और पेरिस और लंडने की बात करते लेकिन इस बार से पंजाब के लोगों को यकीन नहीं है क्योंकि पंजाब में जो हालात आज हैं आप बताईए कि जिस किर्सी जो जो राज देश का नमबर एक किर्सी प्रदान राज जो होता था वहां इसकितान आत्मत टाह कर रहे हैं जहां के नौजवानों को देखके लोग खेल के प्रती आकरसित होते थे, जहां के नौजवानों को देखके लोग कहते थे कि इस प्रकार से हम लोग देश के लिए समाज के लिए समर्पित हों, आज वहां नौजवानों को नसा खोरी में ढखिला जा रहा है, आज वहां बादल साब की बात मान लीजिए तो खर्चा दे देंगे और बादल साब की बात नहीं माना है आपने तो पर्चा दे देंगे ये हालत पहुचा दिये पंजाब की तो मुझे लगता है कि ये कहने की बाते हैं कि पंजाब को पेरिस और लंडन बना रहे हैं बादल साब बलकि म सिर्फ पंजाब दीने की सारे इंडिया दे वेचे करफशन फैली पे यहार एक जगा दे उते एहाल है तो एद्धान दे कोई तानू लगदा को इंडिया दे वेचे कोई एद्धान दी भी स्टेट है की जड़ी आपका कह सकीए कि आ एद्धान दा हलात हों उनते फिर ठीक है दे खार पीर दे जायेंगे कि लोग ये कहते हैं कि पुलिस के थाने में भुझ जाओ तो लगता है पाकिस्तान की धर्वटी जाएं ऐसा बेवार होता है लोगों के साथ तो ये बात आपकी जिसकों सही है कुछ राज्ये हैं जो सुधारने के लिए थोड़ा बहुत काम कर रहे हैं कुछ हैं जो इस ब्रस्ताचार को आगे बढ़ाने में काम कर रहे हैं लेकिन एक बात है कि जहां पर प्राइवेट लिम्टेट कंपनिया काम कर रही है वो राज तरक्ती नहीं कर रहा है जैसे उत्तर पुदेश का आप उतारव ले लिजिए उत्तर पुदेश में मुलायम सिंग यादो अखलेस यादो रामगोपाल यादो सीवपाल यादो धरमेंद्र यादो दिंपल यादो प्रतीक यादो आदित यादो एक ही परिवार कर आज आजए आप बादल साथ के आज जिम्हें आ जाईए प्रकाश सिंग बादल सुक्बीर बादल हरसिंग रतकौर बिक्रम मजीद श्या आदेश प्रताफ सिंग यहाँ बादल साथ की प्राइविट लिंपेट कंपनी चल रही है तो यह दरसल चंद परिवारों का जो राज चल रहा है देश के अंदर बिहार में चले जाईए वहाँ लुए दो प्राइविट लिंपेट कंपनी है आज भले सत्ता में नहीं है लेकिन वहाँ पर भी एक करुणा निदी की प्राइविट लिंपेट कंपनी का कल्चर है देश में जब तक इस पे राजनीती मुक्त नहीं होगी मुझे लगता है कि किसी राज्य का बला नहीं हो सकता यह अपने परिवारों का बला करने के लिए बने है यह किसी राज्य का किसी देश का बला करने के लिए नहीं आप देखे हजारों करोन की संपत्ती बना लिए इन लोगों ने कहां से आया यह पैसा? कोई पूछने वाला है? कहां से आया इतनी संपत्ती? कैप्टन अमरिंदर सिंगी के बारे में पिछले दिनों आया था कि उनका स्रिज्जर लेंड के बैंक में अकाउंट है उनके परिवार का उसकी एडी पर चाच चल रहे हैं कोई पूछने वाला नहीं है तो मुझे लगता है कि भरस्ता चार एक बहुत बड़ा मुद्दा है औ और इससे अगर कोई पार्टी लड सकती है तो आमादमी पार्टी लड सकी है तो यह बना आ के पैश कीटा जा रहा है? यह कोई मुद्दा जंता के बीच में नहीं है मैंने आपको कहा चंद नेताओं का ये मुद्दा है जनता के बीच में मुद्दा नहीं है और ये मुद्दा क्यों बनाया जा रहा है मैंने ये भी आपको बता है ये मुद्दा इसलिए बनाया जा रहा है कि हम लोगों ने बेहतर काम करके आज एक बेहतर संगठन खड़ा करके आज सौ से ज़्यादा सीटे आम आदमी पार्टी पंजाब में जीतने जा रहे ही ये पंजाब के कारकरता हों कि मेहनत के दम पे हम दो तो सिर्फ एक सुपरवाईजर एक कारकरता की भूमिका में वहाँ पर स्पाई की भूमिका में काम क कर रहे हैं दिल्ली और पंजाब का मुद्द कब बनता 35 टिकट हम लोगों ने दिये जिसमें 30 हैं दो हिंदू हैं अगर हमने कहीं अपना हिट सोचा होता किसी दिल्ली वाले को एक टिकट देते जब हमने पहले दिन से कह दिया हमको ग्राम पुरानी का चुनाओं नहीं लड अब आप मुझे बताईए दिल्ली का चुना होता है तो वहाँ पंजाब के लोग आके काम करते हैं कभी पार्टी ने मुद्द नहीं बनाया कभी दिल्ली के लोगों ने मुद्द नहीं बनाया अब पंजाब में अगर दिल्ली के लोग जाके काम करना है तो पंजाब के लो बारी, बारी करने गहें जिस दिन मिषань पूरा उस दिन दूसरे राजमी म sentiments की tun लोग नहीं मानतें, ऐसा ये कुछ नेताओं का मुद्दा है, हाँ एक बात मैंने कही है, वाप के रेडियो पे भी कह रहा हूँ, कि जिस मिसन के लिए गया हूँ, उस मिसन से अगर बेहिमानी करूंगा, मैंने कहा है कि एक भी रुपए का बेहिमानी का भरस्टा चार का पर लगाए है, ऐसा कोई भी आरोफ साबित हो जाएगा, तो सहीद आजम भगत सिंग को मानने वाले लोगों से मैं अपील करूंगा, मुझे बोली मार देना, मुझे जीवन, मुझे जिन्दा रहने का अधिकार नहीं है, लेकिन ये जो दुस्तर चार करने वाले लोग हैं, इनके चक्कर में मत फसी है, क्योंकि चार महीने अभी और बचे हैं, कितने कितने घटियास तर के आरोफ अभी ये लगाएंगे, आप कल्पना नहीं कर सकते, कैसे करें, आप, मैं पंजाब के लोगों से कहना चाऊंगा, मेरे आसमान से लेके पाताल तक, जहां तक हो सके मेर जाच अभी सारी एजनसिया मैं तो सुख्बीर बादल से भी कह रहा हूँ, जाच कराओ मेरी, अगर कुछ भी हमारे खिलाप निकल जाता है, राजनितिक जीवन से सन्यास ले लूँगा, मैंने वादा किया है, कहा है कई बात, लेकिन कोई मुदा नहीं है, इसलिए मुदा है, कोई बात नहीं है, इसलिए बात खरी करनी है, बाहरी बाहरी की, तो मुझे लगता है इसका जवाब खुद पंजाब के लोग चुनाओ के समय देंगे, आप इंतिजार कीजिए, चार महीने के बाद पंजाब की जनता खुद से इस बात का जवाब देगी. संजय जी, सुचा संग शोटे पर उनने पिछले दिनी एक ब्यान देता, कि आम आदमी पार्टी दे विच्च सुनवाई नहीं गा, जो मर्जी आम आदमी पार्टी दे विच्च दिली दी टीम दी और सिर्फ वो किता जनता, सिर्फ फैंस ले थोपे जनते हैं, वो दे बार जिंदर कौरजी हों, चैया Đेवमान जी हो, सारे पंजाब के लोग हैं, पार्टी संगा खन उख्रा कर रहा हैं, हमारी केमपेरन कमेटी में जितने लोग हैं, ऑगत लोगपनी जी जो हमारे कन्वीनर अभी बने हैं, घुगी साब, वो भी पंजाब के हैं, एक बेसर छवी क बहुत लोग प्रियनेता है पंजाब के उनको उनकी तवाओं में 40-40 अजार लोग ही पख्था हो रहे हैं तो सारे डिसीजन लेने में सारे काम करने में पंजाब के साथियों की भूमिका है मैंने फिर आपसे कहा कि हमारी भूमिका एक सुपरवाईजर की हो सकती है इसके ज़्यादा कुछ नहीं है शोटपरो रने भी गल नाल दी नाल कहीं के दुरगेश पाठक दे नाल मेरे थोड़ी किंतु परंतु होना कोई अवाज अठाउना शैद मेरा जुर्म सी पैसे लेना जाओ स्टिंग मेरा जुर्म नहीं सी देखे चोटे पूर जी पार्टी में उन्होंने धाई तीन साल उन्होंने दिन दात मेहनत किये इस बात कोई अंदे नहीं है चोटेपुर जी अभी भी पार्टी में है, जो जाज कमेटी है, उनके बारे में कोई भी प्रत्किरिया हो तो जाज कमेटी दे सकती है, मुझे उसका अधिकार नहीं है जहां तक मेरा विक्तिकत प्रस्न है मैं चोटेपूर जी के बारे में किसी भी प्रकार की कोई नकारात्मत प्रिपड़ी नहीं करूँगा और अभी भी वो पार्टी में है तो जाच के बाद सारी चीजें सामने आएं भी और जो भी बोलेगे वो जाच कमेटी के लोग बोलेगे तो हाले तक की रीजन है कि वो नदा जड़ा स्टिंग सी गा वो जन तक नहीं किता गया कोई खास रीजन हो दे पिशे काफी टाइम हो गया हो न तो उसको जरनेल सिंग और जजबीर सिंग बीर जी वो उसको पूरी जाच कमेटी में सारे तक्षों की जाच करेंगे उसको देखेंगे तो सिंग का जो वीडियो है या जो कुछ भी है जो लोग उसमें है उनको बुलाना है क्या करना है वो तो उसको कमेटी को तेह करना है मुझे तुछ नहीं तेह करना हो जो कितना किते यहां आदमी पार्टी दे खलाफ खोलके बगावत आपको वाप सीधे चांस है ने? जिखी यह बड़ी मज़दार बात है पशले दिन से ही पत्रकार लोग यह सवाल पूछ रहे हैं अब गांधी जी पार्टी चोड़के जाते हैं तो आमादमी पार्टी कानुक्तान खालसा जी पार्टी चोड़के जाते हैं तो आमादमी पार्टी कानुक्तान तोटेपुर सा अकाली दल के पार्टी को छोड़के जाते हैं तो भी आमादी पार्टी का नुक्सान ये मेरी समझ में नहीं आता तो जो लोग अपनी पार्टी को छोड़के कोई चौथा मोर्चा कोई चौथा फ्रेंट बना रहे हैं वो अपनी पार्टी का नुक्सान करेंगे लेकिन मेरा अपना वेक्तिकत मुख से मानना ये है कि चाहे नौजो सिंग सिद्दू जी हो या परगट सिंग जी हो ये बादल के बरस्ताचार के खिलाफ लंबे समय से लगते रहे हैं नौजो कौर जी लगातार बोलती रही है बादल के बरस्ताचार के खिलाफ तो मुझे ने लगता कि क कोई ऐसा काम या कोई ऐसा चौथा राजनितिक दल वो बनाएंगे जिससे बादल को कोई फायदा हो मैं एक बात जरूर कह सकता हूँ अभी तक यह राजनितिक दल की कोशना नहीं ही आठ तारीक को सायद नौजो सिंग सिद्दू जी इस पर अपनी राय रखेंगे लेकिन बादल को वोट देने का मतलब है उसके भरस्टा чार का समर्थन करना बादल को वोट देने का मतलब है फन्डा गर्दी और अप्राइद को समर्थन संजय जी पिशले दिनी काफी रोडा पहिंदा रहा काफी चर्चा देवेचे रहा के नवजोद सिदू आम आदमी पार्टी देवेचे शामल हो रहे ने फिर की एद्धा दे रीजन रहे कि उना नो एक लाग फ्रंट नौंस करना पहे गए देखे कोई बातचीत अगर अंतिम लेने पर नहीं पहुंचती है तो मुझे लगता है कि उसके बारे में किसी भी प्रकार की तिपड़ी करना कोई रियक्शन देना ठीक नहीं है अब जो बात अंतिम लेने तक नहीं पहुंच पाई उस पर क्या बोलूँ अगर कोई अंतिम सा होंगा इस बात के लिए मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि बातचीत हमारे बीच वी और उनको कुछ नेरने के लिए समय चाहिए था वो अपना समय ले रहे हैं तो हम दोगों को इंतजार करना चाहिए इस बात का कि नवजो सिंग सिद्दू जी सही समय पर क्या फैसला लेते हैं सो हले भी जेकर कोई पॉसिबिल्टी उन्दियत अन्व जो सिंग सिद्दू बैंस ब्रदर्स परगट सिंग होना दिली आम आदमी पार्टी देविच कोई जगा सबको अपने पार्टी में लेने के लिए रहे हैं को हमारी और से कोई बाट चीद बंद है या रास्ता बंद है इसा बिल्कुल नहीं है लिए आद्मी पार्टी दे बारे बहुत वधिया वधिया कमेंट आरे वार पर आम आद्मी पार्टी दे दर्वाजे बांदने, कोई खास रीजन? जगमीद बराण साब के बारे में आज आपको अच्छी सूचना मिल जाएगी मैं आपके रेडियो पे ये सिर्फ बताना चाहता हूँ जगमीद बराण जी ने खुद से एलान किया है कि वो अनकंडिसनल सपोर्ट पंजाब को बचाने के लिए बादलों के ब्रस्ताचार के खिलाब बादलों के राज के खिलाफ परिवारवार टे खिलाब आम आदमी पार्टी का अनकंडिसनल सपोर्ट करेंगे ऐसा उनों ने पत्रकार वारता चरके एलान कर दिया है और हो सकता है कि उसकी एक आपचारिक गोशना आज आपको सुनने को मिल जाए साब ने कमेंट कीता से इसे खिजम दे उत्ते कोश है सो यह से चीज करके कोई एक एदादा कोई हैवी फेस जोटे पूर बार ते जगमीत ब्राड अंदर शायद एक कोई रीजन थे नहीं सर ऐसे बिलकुल बात नहीं है और जहां तक अर्विन केजरिवाल जी का सवाल है आप याद कीजिए कि अर्विन केजरिवाल हो सथ हैं इन्हों ने उनटास दुन की सरकार में S.I.T. बनाने का काम किया था 84 राइस के अर्विन केजरिवाल हो सथ हैं जिनोंने 81 साल तक 84 के पिर्डितों पर किसी में घुमरहम रखने का काम नहीं किया उन्होंने प्रिडित परिवारों को पांच माच लाथ रुपे मौपजा देने का थाम जिया अर्विन केजरिवाल जी की सरकार ने पंजाबी सिख्षकों की भर्ती करने का थाम जिया हर्मिन केजरीवाल की सरकार ने बाबा बंदासिं बहादूर जी के नाम बारे में न लगता है कि वो कभी भी ऐसी बात करेंगे ये यकीन ये भरोशा किसी को नहीं हो सकता हम लोग भी वी गारी में बैटे मुझे लगता है यह बिल्कुल नेला भार बात कि रीजन है कि आम आदमी पार्टी दे अंदर दे बंदे एद्दा दे बियान दे ने वार वार देखे पहली बात तो यह कि देवेंदर सरावत दिल्ली के विधायक है पंजाब में उन्होंने कभी कोई काम नहीं किया अचानक वो आके ऐसा आरोप लगा रहे हैं क्यों यह सवाल पतके दिमाग में हो रहा है दूसरी बात कुरान की बेद्दी हुई मलेर कोटला में आरेसस का प्रचारक उसमें गिरिस्तार हुआ गिरिस्तारी किसकी होती है नरेस यादो जो दिल्ली के विधायक आज योगेंदर रियादोजी ने अभी एक हफते पहले बयान दिया इस प्रकार का और उसके बाद दे कल भी मैंने इस बात को कहा था आज भी आपको कह रहा हूँ ये पंजाब की बेटियों का अपमान है हमारी महिला विंग की अध्यक बलजिंदर कौर जी आज महिला आयोग में सिकायत करने जा रही है पंजाब के अंदर चंडीगर में और मैं खुद डीशेमेशन का केस करने जा रहा हूँ देविंदर से रावत पे इस प्रकार का एक भी आरोग कोई साबित हो जाता है मेरे उपर दुर्गेस पाठक के उपर किसी को उपर तो मैं आपसे एक कहना हूँ कि हम लोग बरदास्ट करने वाले नहीं हैं सक्स से सक्स कारवाई होगी किसी भी प्रकार का कोई सबूत मिलते हैं लेकिन उल्जलू निराधार बगैर सबूत के अगर कोई आरोप लगाता है तो उससे भी सवाल पूछना जरूरी है और देविंदर सेरावत किस आधार के आरोप लगा रहा है उसके पास क्या प्रमाण है क्या सबूत है लेकिन कुछ भी बोलना है तो सब्सक्राइब बोले जा रहा है जी सब्सक्राइब लास्ट सवाल करूंगा आम आदमी पार्टी दे विच्चों केड़ा कैंडिडेट होगा सीम दा ये वड़ा एक क्वेस्चन वार वार ओठ दा कोई कहना चाहोगे दे बारे मुझे लगता है सर उसके लिए पार्टी तै बहुत बहुत शुक्रिया थे संजे संग जी आम आदमी पार्टी तो पंजाब दे इन चाट जगभी तब्राड बरे एहम फैसला हो सकता है आज आम आदमी पार्टी दे विच शामल हो सकते ने शायद एदा दे संकेत दे ने इना ने जिली दा थे पंजाब विचली आवनी एक कहना है एना दा सो ऑउनाली दिना दे वेचे आम आदमी पार्टी दे वेचे की वड़े फिर बदल ने नवजोद सिदुनू लायके बैंस परावा नू लायके जान जड़ा नवा चौथा फ्रंट बढ़या उनू लायके की फैंस ले की ते जन दे फिल हाल आम आद तेना इंट्रव्यू पसांद कीता हुगा जुडेरो ते सुन्देरो रेडियो हांजी सोला सोच वत्तरे हैं